मित्रों जय मातादी मित्रों आज 27 सितंबर बुद्दूवार का दन है ऐसे में क्या कहती है आपके रासिया और आपको जानेंगे आपके भाग का रासि फर्ल मित्रों यह वीडियो शैत्र रासि और नाम रासि पर अधारित होगी तो आप अपने नाम राशी के हिसाब से इस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आज का दिन कैसा गुजरेगा आपका लव लाइफ, आपका स्वास्त, करियर, आपका धंधा पानी और आपके जीवन में जो कष्टों से चल रही है प्रिसानिया उसे किस प्रकार से दूर करोगे आपके घर के इस्ति, पारिवारी के इस्तिया, बैवसाई के इस्तिया और आपके स्वास्त के इस्तिया इसी के साथ आपको जे दुस्मन हैं उन्हें किस प्रकार से आप प्रास्त कर सकते हैं, किस प्रकार से जीवन में आपको सफलता मिलेगी और क्या कहते हैं आज आपका भागे का राफित हैं। तो मित्रों आज की यह वीडियो, आज का यह कारिक्रम बहुत खास रहने वाला हैं। इसलिए आप लोगों से अनुरोध हैं कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। उससे पहले जान लेते हैं आज के पंचांग के बारे में कि आज का पंचांग क्या कहता हैं। तो आज का पंचांग सबसे पहले आपको बता दे कि आज दिन बुद्धवार हैं। और वही आज जो है भादर सुकल पक्ष की 23 अनला समवत्र विक्रम समवत 2080 सक समवत 1945 रहेगा। तरोदसिती रात 10.30 के उपरांद च्छतर दसी हो जाएगी। आज शुरियोदै छे बज कर 20 मिनट से होगा। शुरियास्ट डृट पशे बज कर 15 मिनट पर होगा। वहीं चंंद्रोदै साम के 5 बज कर 6 मिनट पर होगा और चंद्रास्थ चार बज कर 52 मिनट पर होने बाला आए जान लेते हैं आज के पंजांग के बारे में, आज के राहुकाल के बारे में, तो आज का जो राहुकाल है वो काफी महत्पुन रहे, आपको समभलकर रहने के जूरत होंगी राहुकाल में कोई भी गलत कारे ना करे शुबकारे ना करे वहीं बात कर लेते हैं आज के अभिजीत मुहरत के बारे में तो आज का जो है अभिजीत मुहरत वो बहत्रिन रहने बाला है क्योंकि आज का जो अभिजीत मुहरत रहेगा वो नहीं रहने बाला है अमरित काल का महरत रात में 10 बचकर 5 मिनट से 11 बचकर 30 मिनट पर रहेगा तो दोस्तों चलिए आप जान लेते हैं आज के रासी फल के बारे के क्या कहती है आपके ग्रह के इस्तिया तो दोस्तों आज जो है आपको धनलाब की प्राप्ति होने वाली है आज आप अपने कारिशित्र में कुछ परिवर्तन करने को लेकर विचार कर सकते हैं आपके अंदर कुछ नेगेटिव एनरजी आ रही है जिनें आपको दूर करने की जुरत होगी negativity ये हमारे आसपास होती है इसे आपको दूर करने की जरूरत रहेगी इस रासी के जो लोग बिजनसमेन हैं उनों लोगों के लिए दिन काफी सुब रहने बाला है आप अपने काम करने के तरीके में बदलाव कर सकते हैं जिसमें आपको भविस्व में फायदा होने के असारने जर आ रहे हैं बुरे वहवार करने के कारण लोगों से वहस हो सती है दोस्तों से आपको काम में सही हो मिलेगा जिससे आपके काम असानी से पूरे होंगे दोस्तों का पुरुण सा योग इस समय बनता हो दिख रहा है आप कम समय में बहुत सारे कामों को करने की कोशिच में लगे रहेंगे परन्तु यह कोशिचें उस हद तक के सफल होगे जिस हद तक आप मेहनत करोगे इसलिए आपको कारिशित्रों बिसेष मेहनत करने की जरूरत रहेगा आज आपका लिये आपका दिन बहुती अच्छा रहेगा सुब रहेगा सुब समाचार मिलने के योग बन रहे हैं सुब समाचारों के फ्रापती होंगी पारिवारिक रिष्टों के बीच समांजस से बनाने में आप सफल रहेंगे पारिवारिक रिष्टियां आपके पहले से काफी अच्छी होंगी परिवार का फुर्ण सहयोग मिलने वाला है साम को बच्चों के साथ अच्छा समय बीतेगा साम को बच्चों के साथ आप कहीं पाटी में किसी रेस्टोरेंट में जाने का योजना बना सकते हैं जो आपके लिए सुब रहेगा आपके कई दिनों से रुके वे काम भी पूरे होंगे रुका भकारी आपका पूरा होगा ऑफिस में किसी काम को लेकर जल्दबाजी करने से बचें क्योंकि ऑफिस में अगर आप किसी काम को लेकर जल्दबाजी करोगे तो वो भी आपके लिए परिसानी का सबग पन सकता है उसलिए आपको जल्दबाजी करने से बचना होगा इसरासी के जो शात्र हैं उनों लोगों के लिए दिन काफी अच्छा रहीगा शात्रों को पढ़ाई लिखाई के प्रती मन लगा रहेगा शात्र भी पढ़ाई में मन लगाएंगे लम्विट के लिए रिष्टों से भड़ा विठास भरने वाला है रिष्टों से बड़ा बहुत बड़ा प्रिवर्तन होने बाला है और कारिश्यत्र में भी आपको धनलाप की प्राप्ति होने बाली है इसी के साथ में तरुबात करेंगे आज के जो लोगों का कोट कचहरी से जुड़ा मामला है उनमें आपको जीत हासिल होगी कोट कचहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी और किसी पुराने लोन की EMI से आपको छुपकारा मिलेगा जो आपको काफी लंबे समय से फ्रसान कर रहा था वो आपके माते का बोज हलका होने बाला है जिससे आप काफी प्रसन्न होगे आफिस में आपके कामों से आपके काम करने के तरीकों से आपके जीवन में जो परिवरतन होगा उससे आपके ऑफिस में सीनियर भी आपसे प्रसन्न होंगे जिससे आपको खुसी मिलेगी और दूसरों को भी खुस करोगे भाईयों के साथ रिष्टों में मजबूती आईगी भाईयों का पुर्ण सयोग मिलेगा लोग आप से कुछ सीखनी की कुसस करेंगे आप भी लोगों को सिखाने का अवसे प्रियास करें जो भी आप से बन पड़े आप लोगों के सहता जरूर करें छात्रों को भी कॉम्पेटीसर में हिस्सा लेना पड़ सकता है छात्रों को इस समय बैसेज मेहनत करने की जुरुत होंगी क्योंकि अगर आप थोड़ा सा मेहनत करोगे तो आपको सफलता और काफी बड़ा हिस्सा आपके जीवन में आने बाला है जो आपको धनलाब करने बाला है जो लोग क्रिकेट, स्पोर्ट से जुड़े हुए हैं फुटबॉल से जुड़े हुए हैं टैनिस बॉल से जुड़े हुए होकी, बॉली बॉल, इंतियादी से खेल से जुड़े हुए हैं उन लोगों को आज बड़ी सफलता मिलने बाली है उन लोगों को बड़ा लाब मिलेगा आपका दामपत्य जीवन खुसीयों से भरा रहेगा दामपत्य जीवर में बड़ा उपहार की भी प्राप्तों होगा लम्मिट के लिए भी आज का दिन काफी अच्छा रहेगा आज आपके किस्मत आपका साथ देगी किस्मत का सही योग मिलने की वज़ा से आप बने वेकारिको और फुर्तिबादी से करोगे आफिस में काम को लेकर आपके एहमियत बढ़ेगी आफिस का वाता बरन काफी अत्यनती ही दुरलब रहेगा आप खुद की मेहनत करने से संतुष्ट रहेंगे खुद को आप ताकतवर महसूस करोगे और लोग भी आपके कार्यों के तारिफे करेंगे लोगों का सहयोग, लोगों का प्यार आपको आज मिलने वाला है जिससे आप काफी परसंदों होगे साथ ही कुछ जुनियर आपसे काम को सीखने की एक्षा जाहिर कर सकते हैं जुनियर को सहयोग करें, जुनियर की सहयता करें वहीं आज के दिन आपको कुछ बताना चाहेंगे कि कुछ मामलों में आपको सहयोग, लियू का सहयोग मिलेगा अगर आपके घर में कोई समान तूटा फूटा है या फिर आप अपने घर में पैंट पुटी या किसी अन्य परकार के फरनिचर के कामकाजो को करवा रहे हैं तो आप गाड़ी खरिदने का मन भी बना सकते हैं जिन में आपको सफलता मिलेगी आज किसी से ऐसा वादा बिलकुल भी ना करें जिसे आप पूरा ना करवाएं क्योंकि आपके द्वारा किया गया वादा आप पूरा करपाने में असमर्थ से दिख रहे हैं इसलिए जो आप से कारिच बने उन्ही कारिच को करें आप बेफजूल के अन्य कारिचे में पूरा योगदान देनी का प्रियास भी न करें जो आप से बन पड़े वही कारिच करें और उसी का वादा करें इस रासी के नोकरी करने वालों को कमपनी में किसी नए काम की जिम्मेदारी भी लेकी इस रासी के जो लोग नोकरी बेपार बेविसाय करते हैं उन लोगों को इस समय लाप की प्राप्ति होने वाली हैं कामकाज की योजना में बदलाव करेंगे कामकाज में बड़ा परिवर्तन होगा लमेट कहीं घूमने जा सकते हैं लमेट का इस समय पूरा परिवर्तन देखा जा सकता है दामपत्ते जीवन भी आपका सुख में बना रहेगा दामपत्य इस्तितियां काफी अच्छी बनी रहेंगी जिससे आपको प्रसंता मिलेगी वित्रू आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमाता दी अवस्य लिखें आपका दिन सुभो मंगल कारी हो जैमाविंदुवासनी